एवरीवन, क्या हाल चाल सभी के, सभी का स्वागत है Unacademy NEET toppers पे। एंड हम लोग जो प्लेलिस्ट कर रहे हैं बेटा उसका नाम है master organic chemistry. इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट में हम लोग organic chemistry को बहुत अच्छे से, बहुत शानदार से, बहुत बेसिक से यार हम लोग कवर कर रहे हैं। और ऑलरेडी हम लोग लेक्चर 11 पे बेटा आ चुके हैं। This is lecture 11 का पार्ट बी। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग एरोमेटिसिटी पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एरोमेटिसिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो के बाद आप लोगों को कोई सा भी कंपाउंड दे दिया जाए, आप लोग वो उस कंपाउंड को क्लासिफाई कर सकते हो into aromatic, anti aromatic and non aromatic substances, ठीक है। तो बहुत ज्यादा यार बड़ा वीडियो नहीं रहेगा, अराउंड 30-40 मिनट्स की आप लोगों की क्लास रहेगी। आप लोगों को एरोमेटिसिटी पूरा अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा, ठीक है। एरोमेटिसिटी है गोल इस टॉपिक का, चलिए इस वीडियो का, चलिए स्टार्ट करते हैं बेटा, स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। चलिए आ जाओ, यहां देखिए सबसे पहले, सबसे पहले, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, चलिए स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं। यहां देखो, यहां देखो, देखो सबसे पहले आप लोगों को क्या समझना है, एरोमेटिसिटी पे डायरेक्ट नहीं जाएंगे। देखो क्या होता है, बहुत सी बार टीचर्स क्या करते हैं, डायरेक्ट एरोमेटिसिटी, एरोमेटिसिटी पे कूद जाते हैं, लेकिन हम लोगों को बेटा इस तरीके से नहीं जाना। हम लोग डायरेक्ट एरोमेटिसिटी नहीं पढ़ेंगे, हम लोगों को पहले क्या पढ़नी पड़ेगी, हाइब्रिडाइजेशन पढ़नी पड़ेगी। बहुत ध्यान से देखिएगा, और हाइब्रिडाइजेशन जो मैं अभी समझा रहा हूं ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि इसके बाद एरोमेटिसिटी बहुत आसान हो जाएगी आप सभी लोगों के लिए। यहां पे देखिए, सबसे पहले मैं आप लोगों को हाइब्रिडाइजेशन सिखाना चाहता हूं, किसकी, कार्बोकैटायन की और कार्बअनायन की। किस किस की देख रहे हैं हम लोग, कार्बोकैटायन की एंड कार्ब अनायन की। तो इसकी बात करते हैं, ये रहा आपका कार्बोकैटायन। देखो सबसे बेसिक जो कार्बोकैटायन है वो कौन है बेटा, सी एस थ्री पॉजिटिव है, हाँ या ना, है ना, है ना, हाँ सर। सबसे बेसिक जो कार्बोकैटायन है वो सी एस थ्री पॉजिटिव है। एक बात यार हमेशा ध्यान रखना, हम लोग हाइब्रिडाइजेशन के लिए क्या निकालते हैं, हम लोग हाइब्रिडाइजेशन के लिए निकालते हैं bond pair plus lone pair. हम लोग बेटा हाइब्रिडाइजेशन के लिए क्या निकालते हैं, bond pair plus lone pair निकालते हैं। तो आइए जरा सी एस थ्री पॉजिटिव की हाइब्रिडाइजेशन देखते हैं। पहले यार चैट सेक्शन में मुझे ये बताओ कितनी हाइब्रिडाइजेशन, क्या हाइब्रिडाइजेशन होनी चाहिए सी एस थ्री की, किस तरीके से बनाओगे सर, इस तरीके से बनाएंगे। यहां पे देखो इधर सी, इधर एच, इधर एच, इधर एच, बिल्कुल सही है सर। और यहां पे पॉजिटिव चार्ज, कितने बॉन्ड पेयर दिख रहे हैं सर, बॉन्ड पेयर तो दिख रहे हैं हमें एक दो तीन। कितने बॉन्ड पेयर दिख रहे हैं सर, तीन बॉन्ड पेयर दिख रहे हैं, बिल्कुल सही है। कोई भी लोन पेयर दिख रहा है क्या, कोई भी लोन पेयर दिख रहा है क्या, नहीं सर, कोई भी लोन पेयर नहीं है, तो जीरो लोन पेयर। तीन bond pair, zero lone pair, hybridization क्या हो गई, sp2। Hybridization क्या हो गई, sp2।
ठीक है, तो ठीक है, यहां तक तो सर कोई दिक्कत नहीं, कार्बोकैटायन की हाइब्रिडाइजेशन तो बड़ी आसान है, लेकिन पता है खेल कहां है, खेल कहां है पता है? खेल है बेटा कार्ब अनायन में, खेल है बेटा कार्ब अनायन में। कार्ब अनायन इंपॉर्टेंट बन जाता है और कार्ब अनायन डिफरेंट भी है, है ना। कैसे डिफरेंट है बहुत ध्यान से समझिएगा, बहुत ध्यान से समझिएगा। सपोज करो मैं सी एच थ्री नेगेटिव की बात करता हूं, सपोज करो मैं सी एच थ्री नेगेटिव की बात करता हूं। यहां पे अगर हम देखें तो सी, इधर एच, इधर एच, इधर एच और यहां पे नेगेटिव चार्ज। नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या है? Lone pair. नेगेटिव चार्ज का मतलब क्या है? लोन पेयर, ठीक है, ठीक है। मुझे ये बताओ यहां पे कितने बॉन्ड पेयर हैं सर? एक, दो, तीन। कितने बॉन्ड पेयर सर? तीन बॉन्ड पेयर, बिल्कुल सही बात है। लोन पेयर बोलो फटाफट से चैट सेक्शन में, लोन पेयर बोलो फटाफट से चैट सेक्शन में। सर लोन पेयर तो ये रहा, एक है लोन पेयर, एक लोन पेयर है, ठीक है। तो यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई? sp3 हो गई, बिल्कुल सही है सर, sp3 हो गई, है ना। ये बेटा three plus one, three plus one कितना आ रहा है बेटा? चार आ रहा है। चार के साथ ये क्या रहेगी? sp3 रहेगी, बिल्कुल करेक्ट है सर, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। इसी बात पे बेटा वीडियो लाइक कर दिया जाए, है ना, कि हाँ हमको यहां तक सब चीज समझ में आ गई है, ठीक है, हमको यहां तक सब चीज समझ में आ गई है। अब सुनो ध्यान से, अब सुनो ध्यान से। एक केस ये था जो मैंने अभी आप लोगों को करवाया, एक केस ये था जो मैंने अभी आप लोगों को करवाया। एक और केस आता है कार्ब अनायन में, और जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्या है वो केस? सपोज करो ऐसा कुछ कार्ब अनायन है, सुनिएगा ध्यान से, यही चीज आपको सिखाना चाह रहे हैं। अब तक जो आप लोगों को बताया वो तो आपको आता ही है। ये आपका कार्बन अनायन है, सुनना ध्यान से, ये आपका कार्बन अनायन है, बिल्कुल ठीक है सर। अगर मैं इस वाले कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन पूछूं आपसे, अगर मैं इस वाले कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन पूछूं तो जरा बताना चैट सेक्शन में क्या है हाइब्रिडाइजेशन। अगर मैं आप लोगों को इस वाले कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन पूछूं तो क्या होनी चाहिए आप लोगों के हिसाब से हाइब्रिडाइजेशन? कुछ बच्चे बोलेंगे, मेजॉरिटी बच्चे बोलेंगे sp3, है ना, क्योंकि अभी अभी हमने देखा कि कार्बन अनायन की कितनी होनी चाहिए, sp3 होनी चाहिए। तो मेजॉरिटी बच्चा क्या बोलेगा, sp3 बोलेगा, है ना। चलो आ जाओ चेक करते हैं। मुझे चैट सेक्शन में ये बताइए कि यहां पे ये जो लोन पेयर है क्या ये रेजोनेंस में जा रहे हैं? मुझे ये बताओ क्या ये लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं क्या? आया ना, आया ना, बिल्कुल जा रहे हैं। कैसे? डबल सिंगल लोन पेयर। तो ये वाले लोन पेयर हैं जो वो रेजोनेंस में जा रहे हैं, ये वाले लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं। तो क्या अगर रेजोनेंस में जाने का मतलब क्या है, वो फैल रहे हैं। रेजोनेंस में जाने का मतलब क्या, वो फैल रहे हैं। हाँ सर, मतलब ये यहां पे आएगा, ये यहां पे आएगा। देखो इसका मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के दिखाऊं, इसका मैं रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर बना के दिखाऊं तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर देखो ये आएगा, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ये आएगा, C H two minus C H double bond C H two. बोलो हाँ या ना, बोलो हाँ या ना, क्या ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आएगा? बिल्कुल करेक्ट है। हाँ सर ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर आएगा। क्या रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर असली में एग्जिस्ट करते हैं?
नहीं। असली में कौन एग्जिस्ट करता है? हाइब्रिड। तो हाइब्रिड जरा बना के दिखाना सर। हाइब्रिड तो ऐसे बनेगा, हाइब्रिड तो सर ऐसे बनेगा। ये हम लोगों ने रेजोनेंस जब हम पढ़ रहे हैं तो ये हम लोगों ने बनाया भी है। यहाँ पे क्या बना दो बेटा? पाई बॉन्ड बना दो। यहाँ पे क्या बना दो? पाई बॉन्ड। यहाँ पे बेटा डेल डॉट, यहाँ पे बेटा डेल डॉट। बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, हम लोग किस कार्बन की बात कर रहे थे? इस वाले कार्बन की बात कर रहे थे, मतलब इस वाले कार्बन की बात कर रहे थे। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे क्या डेल डॉट आ रहा है? असली स्ट्रक्चर में तो बेटा डेल डॉट आ रहा है ना, पूरा डॉट नहीं आ रहा है। असली स्ट्रक्चर में बेटा डेल डॉट आ रहा है, डेल डॉट को आप काउंट नहीं करोगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखो कितने बॉन्ड पेयर मिल रहे हैं, ध्यान से देखिए कितने बॉन्ड पेयर मिल रहे हैं सर। यहाँ पे देखो एक सिग्मा, ये एक हाइड्रोजन के साथ सिग्मा, एक हाइड्रोजन के साथ सिग्मा, तो कितने बॉन्ड पेयर हैं? तीन बॉन्ड पेयर हैं। यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, यहाँ पे लिख रहा हूं मैं, कितने बॉन्ड पेयर हैं बेटा? तीन बॉन्ड पेयर है। और कोई भी लोन पेयर है क्या? नहीं रे, नहीं पुष्पा, कोई लोन पेयर नहीं है। तो जीरो लोन पेयर, हाइब्रिडाइजेशन क्या आ रही है? sp2। Hybridization क्या आ रही है? sp2 आ रही है। आया है समझ में? क्यों? क्योंकि लोन पेयर कहां गया? रेजोनेंस में गया। अगर लोन पेयर रेजोनेंस में गया तो उसको आप लोग हाइब्रिडाइजेशन में काउंट नहीं करोगे। देखो मैंने यहाँ पे जीरो लोन पेयर लिया है, क्यों? क्योंकि लोन पेयर कहां गया? रेजोनेंस में फैल गया बेटा वो पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर, फैल गया बेटा वो पूरे मॉलिक्यूल के ऊपर। तो यहाँ पे एक पॉइंट में क्या लिख सकता हूं, एक पॉइंट क्या लिख सकता हूं? If lone pair is participating, if lone pair is participating in in resonance, फिर क्या रहेगी हाइब्रिडाइजेशन? sp2। Hybridization क्या रहेगी? sp2। अगर लोन पेयर रेजोनेंस में गया तो हाइब्रिडाइजेशन क्या रहेगी? sp2 रहेगी। परफेक्ट है, परफेक्ट है। थम्स अप दे दो चैट सेक्शन में, वीडियो को लाइक करके बता दो कि हाँ सर परफेक्टली ये चीज समझ में आ गई है, ये चीज समझ में आ गई। ठीक है, आप लोगों को इतनी सी बात, आप लोगों को इतनी सी, इतनी सी बात ध्यान रखनी है कि यहाँ पे जो लोन पेयर था ना बेटा, वो कहाँ गया? रेजोनेंस में गया। अरे रेजोनेंस में गया तो मतलब वो पूरा फैल गया ना यार, वो पूरा फैल गया। तो आप लोग उसको लोन पेयर में कभी भी काउंट नहीं करोगे, आप लोग उसको लोन पेयर में कभी भी काउंट नहीं करोगे। क्या आप लोग लोन पेयर में काउंट नहीं करोगे? तो तभी देखो मैंने जीरो लोन पेयर लिखा है, तो केवल और केवल तीन बॉन्ड पेयर थे, तो हाइब्रिडाइजेशन क्या हो गई? sp2। Hybridization क्या हो गई? sp2। ठीक है सर, अब यहां देखिए, अब यहां देखिए, अब आ जाओ एरोमेटिसिटी की तरफ। अब देखो आपको कितना शानदार तरीके से समझ में आएंगी चीजें। अब देखना कितनी शानदार तरीके से आपको चीजें समझ में आएंगी। सबसे पहले हम लोग पढ़ते हैं एरोमेटिक। सुनिए, सुनिएगा ध्यान से, सुनिएगा ध्यान से, है ना। सबसे पहले पढ़ते हैं हम लोग एरोमेटिक। अब देखना बहुत अच्छे तरीके से आपको सारी चीजें समझ में आएंगी। ठीक है, देखिए अगर किसी कंपाउंड को एरोमेटिक होना है तो उसको कुछ कंडीशन ट्रू होनी पड़ेगी, उसके लिए कुछ कंडीशन उसको ट्रू होनी पड़ेगी, तब जाके वो कंपाउंड क्या कहलाएगा? एरोमेटिक।
सर क्या क्या कंडीशन है, क्या क्या कंडीशन है? पहली कंडीशन है मॉलिक्यूल क्या होना चाहिए? साइक्लिक। मतलब क्या होनी चाहिए बेटा? साइकिल होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए बेटा? साइकिल होनी चाहिए। ठीक है सर। मॉलिक्यूल क्या होना चाहिए? प्लेनर। थ्री डी मॉलिक्यूल नहीं चलेगा, एक प्लेन में हमको चाहिए। साइकिल होनी चाहिए, हाँ सर। ठीक है। रवि शर्मा बोल रहे हैं सर पार्शियल बॉन्ड काउंट नहीं कर रहा। नहीं बेटा, केवल सिग्मा बॉन्ड काउंट करते हैं, पार्शियल वाला भी आप काउंट नहीं करोगे। ठीक है। साइक्लिक होना चाहिए, हाँ सर। प्लेनर होना चाहिए, हाँ सर। और क्या है, और क्या है? कॉन्जुगेशन होना चाहिए। और क्या है? कॉन्जुगेशन होना चाहिए। कॉन्जुगेशन का मतलब, कॉन्जुगेशन का मतलब रेजोनेंस, सुनना ध्यान से, रेजोनेंस इन एंटायर साइकिल, पूरे साइकिल में रेजोनेंस होना चाहिए, इन एंटायर साइकिल। कॉन्जुगेशन का मतलब क्या है? कॉन्जुगेशन का मतलब क्या है? रेजोनेंस होना चाहिए पूरी साइकिल के अंदर, पूरी साइकिल के अंदर क्या होना चाहिए? रेजोनेंस होना चाहिए। ठीक है सर। और क्या है? फोर्थ है आपका हकल्स रूल फॉलो करना चाहिए, हकल्स रूल को फॉलो करना चाहिए। अब आप लोग पूछोगे सर हकल्स रूल क्या होता है, हकल्स रूल क्या होता है? यहां पे देखिए हकल्स रूल होता है four n plus two pi electron होने चाहिए। पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? जो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? जो रेजोनेंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, वो क्या होते हैं बेटा? Pi electrons. तो four n plus two pi electrons होने चाहिए। अब यहां सुनो, एन की जगह बेटा, बेटा जीरो डालो, एन की जगह जीरो डालो, जैसे यहां पे जीरो डालोगे तो ये क्या आ जाएगा? टू पाई आ जाएगा। फोर एन तो जीरो हो गया ना, फोर एन तो जीरो हो गया, फोर एन तो जीरो हो गया, तो मतलब यहाँ पे टू पाई इलेक्ट्रॉन होगा तो चल जाएगा। एन की जगह वन डालो या वन डालो तो क्या बचेगा? Four into one plus two, तो कितना हो गया? सिक्स, तो सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन है तो हो जाएगा। ऐसे ही बेटा टेन पाई इलेक्ट्रॉन है तो हो जाएगा। तो ये ये सब चाहिए आपको, two pi, four, six pi, ten pi, इतने अगर इलेक्ट्रॉन्स है तो आपका क्या रहेगा? एरोमेटिक रहेगा। आपका क्या रहेगा? एरोमेटिक रहेगा। सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है, सही है। hyperconjugation कल पढ़ेंगे रोहित, hyperconjugation कल पढ़ेंगे, ठीक है। आ जाओ, अब हम लोग एक एक करके एग्जाम्पल देखते हैं। आप लोग मुझे बताइएगा कि ये एरोमेटिक है या नहीं है। चलो पहले मेरे साथ करो, यहां देखो, चलो पहले मेरे साथ करो, यहां देखो, चारों कंडीशन ट्रू होंगी तब जाके एरोमेटिक बोलेंगे, तब जाके एरोमेटिक बोलेंगे। ये बताओ, इसको हमको देखना है ये एरोमेटिक है या नहीं है, एरोमेटिक है या नहीं है। यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, क्या साइक्लिक है? बताओ जरा, क्या साइक्लिक है? क्या साइक्लिक है? हाँ सर साइक्लिक है। प्लेनर है? बिल्कुल है। प्लेनर के लिए क्या चेक करा करो, हाइब्रिडाइजेशन आपकी sp2 तक होनी चाहिए। हाइब्रिडाइजेशन क्या होनी चाहिए? sp2 तक होनी चाहिए। तो ये देखो, ये भी sp2, ये भी sp2, carbon पे पॉजिटिव चार्ज वैसे ही क्या होता है sp2, तो प्लेनर भी है ये, बिल्कुल सही है। क्या रेजोनेंस दिख रहा है? हाँ, 10 से ऊपर जाएगा तो क्या हो गया, 10 से ऊपर 14 हो जाएगा बेटा, 14 18 ये हो जाएगा, ये हो जाएगा। मुझे बताओ क्या कॉन्जुगेशन दिख रहा है, क्या रेजोनेंस दिख रहा है? बिल्कुल दिख रहा है सर। कैसे sir? Double bond, single bond, empty orbital, बिल्कुल दिख रहा है सर। कॉन्जुगेशन भी है, कॉन्जुगेशन भी है। कितने पाई बॉन्ड है सर? एक पाई बॉन्ड। कितने पाई बॉन्ड है सर? एक पाई बॉन्ड। एक पाई बॉन्ड है तो इसका मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स?
एक बॉन्ड का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन? दो। तो यहाँ पे दो पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। दो पाई इलेक्ट्रॉन के साथ ये क्या होगा बेटा? एरोमेटिक। दो पाई के साथ क्या होगा? एरोमेटिक होगा। सही है, सही है, सही है। वाह, ईशा चौधरी बोल रही है बेटा सर ये साइक्लिक कैसे हुआ? वाह क्या बात, बहुत सही, बहुत खूब, बहुत खूब बेटा, बहुत खूब, सही है। यहां देखिए बेंजीन एरोमेटिक है या नहीं है? एरोमेटिक है या नहीं है? एरोमेटिक है या नहीं है? आ जाओ देखते हैं, देखते हैं। साइक्लिक है, साइक्लिक है, बिल्कुल है। देखो साइकिल बन रही है ना बेटा, देखिए बेटा ईशा बेटा देखिए साइकिल बन रही है ना बेटा, साइकिल बन रही है। तो ये क्या है? साइक्लिक है, बिल्कुल ठीक है। प्लेनर है, बिल्कुल है। क्यों? क्योंकि सब क्या है? sp2 है, डबल बॉन्ड से है तो सब क्या है? sp2 है। रेजोनेंस दिख रहा है, पूरी रिंग में रेजोनेंस दिख रहा है क्या? दिख रहा है sir, double single double single double single, ठीक है। कितने पाई बॉन्ड? तीन पाई बॉन्ड। कैसे? एक दो तीन, तीन पाई बॉन्ड है ना। तीन पाई बॉन्ड का मतलब कितने इलेक्ट्रॉन्स? छह इलेक्ट्रॉन। एक बॉन्ड का मतलब होता है छह इलेक्ट्रॉन, सॉरी एक बॉन्ड का मतलब होता है दो इलेक्ट्रॉन, तो तीन बॉन्ड का मतलब छह इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पे सिक्स पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया बेटा? ये एरोमेटिक। तो बेंजीन क्या होती है? एरोमेटिक होती है। बेंजीन क्या होती है? एरोमेटिक होती है। और देखो जरा, और देखो जरा, सुनना ध्यान से अभी, सुनना ध्यान से, ये बताओ, ये बताओ एरोमेटिक है या नहीं है? चलिए आओ, लास्ट पॉइंट बेटा रिपीट हो रहा है ना, पाई इलेक्ट्रॉन्स देखने आपको। पाई इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं? ऐसे इलेक्ट्रॉन जो रेजोनेंस में जा रहे हैं। पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं बेटा? ऐसे इलेक्ट्रॉन जो रेजोनेंस में जा रहे हैं, ठीक है। यहां देखिए, यहां देखिए साइक्लिक है, आ जाओ मेरे साथ में करते हैं, आ जाओ। साइक्लिक है, हाँ सर साइक्लिक है। साइकिल तो दिख गई ना बेटा, साइकिल दिखने में बेटा किसी को दिक्कत नहीं होनी चाहिए। साइकिल दिख गई है सर, साइकिल दिख गई है, ठीक है सर। प्लेनर है क्या ये? प्लेनर है क्या? प्लेनर है क्या? मुझे ये बताओ प्लेनर है क्या ये? ये बताइए सर। यहां पे ये वाला जो कार्बन है ये तो कार्ब अनायन है, तो कार्ब अनायन में हमको चेक करना पड़ेगा। मुझे ये बताओ यहां पे ये जो नेगेटिव चार्ज है, ये जो लोन पेयर है, क्या ये रेजोनेंस में जा रहे हैं या नहीं जा रहे? मुझे ये बताओ, क्या ये जो लोन पेयर है ये रेजोनेंस में जा रहे हैं या नहीं जा रहे हैं? ये बताइए, ये बताइए। अरे जा रहे हैं ना, double single lone pair, double single lone pair बिल्कुल जा रहे हैं, तो ये रेजोनेंस में जा रहे हैं। तो मैंने अभी अभी आपको क्या लिखवाया, अगर लोन पेयर रेजोनेंस में गया तो sp2 है, तो क्या है sp2, मतलब इस कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp2, इस कार्बन की हाइब्रिडाइजेशन क्या है sp2, sp2 है तो प्लेनर है, sp2 है तो प्लेनर है, सही है। तो सारे क्या हो गए बेटा? प्लेनर है, बिल्कुल। क्या पूरी रिंग में रेजोनेंस दिख रहा है? क्या कॉन्जुगेशन दिख रहा है? दिख रहा है sir. Double single lone pair, double single lone pair, बढ़िया बढ़िया एकदम रेजोनेंस दिख रहा है सर, बढ़िया रेजोनेंस दिख रहा है, बिल्कुल सही है। अब सुनो ध्यान से, अब सुनना ध्यान से, है ना, लास्ट रूल में वापस से आप लोगों को बता रहा हूं, है ना। हकल्स रूल में एन बेटा नंबर होते हैं, एन नंबर होता है, N zero one two three four five ये डाल सकते हो, ठीक है। सुनिए ध्यान से।
पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? आप लोगों को अभी इसमें दिक्कत आ रही है कि सर ये पाई इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं? पाई इलेक्ट्रॉन क्या है? ऐसे electron participating in resonance. Pi electron क्या है? ऐसे इलेक्ट्रॉन पार्टिसिपेटिंग इन रेजोनेंस। अब देखिएगा ध्यान से, पार्टिसिपेटिंग इन रेजोनेंस, यहां पे देखो, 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 ये वाला पाई बॉन्ड रेजोनेंस में जाएगा? हाँ सर। ये वाला पाई बॉन्ड रेजोनेंस में जाएगा? हाँ सर। तो यहां पे दो इलेक्ट्रॉन, यहां पे दो इलेक्ट्रॉन, चार इलेक्ट्रॉन हो गए, बिल्कुल सही है। क्या ये लोन पेयर भी रेजोनेंस में जा रहे हैं? हाँ सर। तो दो, दो चार, दो छह, कितने पाई इलेक्ट्रॉन हो गए बेटा? छह पाई इलेक्ट्रॉन हो गए। छह पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? एरोमेटिक होगा, एरोमेटिक होगा। छह मैं वापस बताऊं, देखो एक दो यहां पे इस पाई बॉन्ड पे, दो यहां पे इस पाई बॉन्ड पे, और दो लोन पेयर के, दो लोन पेयर के, दो लोन पेयर। बिल्कुल सही है सर, बिल्कुल सही है। एक और एग्जाम्पल कर रहा हूं सर, ऐसे मजा नहीं आएगा। अपना दिल मांगे मोर, अपना दिल मांगे मोर। ठीक है जी, ये बताओ जरा, ये बताइए जरा, ये बताओ जरा, एरोमेटिक है या नहीं है? एरोमेटिक है या नहीं है? एरोमेटिक है या नहीं है? हो सकता है अभी थोड़ा सा टफ लग रहा हो, धीरे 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 क्लियर हो जाएगा, धीरे धीरे। सर देखो कंडीशन देखते हुए चलो, कंडीशन देखते हुए चलो। सर साइक्लिक है? बिल्कुल है। साइक्लिक है? बिल्कुल है, ठीक है। प्लेनर है क्या? प्लेनर है क्या? अरे ये जो लोन पेयर है रेजोनेंस में जा रहा है, कैसे? डबल सिंगल लोन पेयर, ठीक है, डबल सिंगल लोन पेयर, दोनों लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं, दोनों लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं, तो ये क्या है? sp2 है, तो मतलब क्या है? प्लेनर है, ठीक है। रेजोनेंस आपको दिख गया होगा, अभी अभी मैं बताया डबल सिंगल लोन पेयर, ठीक है, डबल सिंगल लोन पेयर बिल्कुल है। अब आ जाओ पाई इलेक्ट्रॉन्स गिन लेते हैं, पाई इलेक्ट्रॉन्स गिन लेते हैं। सुनो ध्यान से, ये पाई बॉन्ड, हाँ सर, कितने इलेक्ट्रॉन? दो इलेक्ट्रॉन। ये भी, ये यहां पे लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं, हाँ सर, तो दो और दो चार। यहां पे भी लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं, हाँ, तो ये भी दो छह, तो कितने हो गए? छह पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया बेटा? ये छह पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया? एरोमेटिक हो गया। छह पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया? एरोमेटिक हो गया। अब आ रहा है समझ में, अब आ रहा है समझ में, अब आ रहा है समझ में, तो और क्वेश्चन करेंगे, और क्वेश्चन करेंगे। यहां देखिए बेटा, यहां देखिए बेटा, ठीक है, यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, ये बताओ इसका नाम है बेटा पायरोल, एरोमेटिक है या नहीं है ये बताइए, एरोमेटिक है या नहीं है ये बताइए, एरोमेटिक है या नहीं है ये बताइए, एरोमेटिक है या नहीं है, एरोमेटिक है या नहीं है? सर आ जाओ देख लेते हैं। साइकिल दिख रही है? बिल्कुल दिख रही है। प्लेनर है कैसे? यहां पे देखो अब नाइट्रोजन के ऊपर लोन पेयर है, हमेशा लोन पेयर बना के नहीं देगा, नाइट्रोजन के ऊपर क्या है? लोन पेयर है। अरे क्या ये लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है क्या? जा रहा है। Double single lone pair, double single lone pair बिल्कुल है। अब बताओ पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने? सर ये पाई बॉन्ड, हाँ दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे सर, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भी, अरे दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे भी सर, छह पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या है? एरोमेटिक है। थम्स अप देंगे चैट सेक्शन में, वीडियो को लाइक बटन ठोक देंगे, बताएंगे हाँ सर समझ में आ रहा है धीरे धीरे।
ठीक है, समझ में आ रहा है धीरे धीरे, ठीक है। एरोमेटिक होने के लिए बेटा आपके दो पाई इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, या छह या आ, या दस या चौदह, ऐसे दो छह दस ऐसे ऐसे होने चाहिए, ऐसे होने चाहिए, ऐसे होने चाहिए, ठीक है। अब यहां देखो, यहां देखो, यहां देखो, अब आ जाओ एंटी एरोमेटिक पे, सुनिएगा ध्यान से। अब आ जाओ एंटी एरोमेटिक पे। अगर एरोमेटिक समझ में आ गया ना, एंटी एरोमेटिक तो अपने आप आ जाएगा। एंटी एरोमेटिक तो बहुत ईजी है। क्या सर, क्या इसकी भी कंडीशंस हैं? क्या इसकी भी कंडीशंस हैं? हाँ सर। क्या कंडीशन है, क्या कंडीशन है, क्या कंडीशन है? कंडीशन है बेटा, पहला होना चाहिए साइक्लिक, ओहो हो सेम कंडीशन, हाँ सर। दूसरा क्या होना चाहिए? प्लेनर, बिल्कुल ठीक है, सेम कंडीशन, हाँ सर। तीसरा क्या होना चाहिए? कॉन्जुगेशन, बिल्कुल सही है। पहली तीन कंडीशन सेम है, पहली तीन कंडीशन सेम है एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक में। फोर्थ कंडीशन अलग है। क्या है फोर्थ कंडीशन? वहां पे देखो क्या था, एरोमेटिक में क्या था, फोर एन प्लस टू था। यहां पे क्या है बेटा, यहां पे क्या है बेटा, यहां पे है आपका four n pi electron, four n pi electron होने चाहिए। तो एन की जगह वन डालो, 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 कितना आ रहा है? एन की जगह जैसे ही आप वन डालोगे तो यहां पे क्या आ जाएगा, फोर पाई इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल ठीक है। फिर एट पाई इलेक्ट्रॉन, बिल्कुल ठीक है। फिर ट्वेल्व पाई इलेक्ट्रॉन, एन की जगह वन टू थ्री डालते जाओ ना, वन टू थ्री डालते जाओ, वन टू थ्री डालते जाओ। तो अगर फोर पाई, देखो अब सुनो मैं वापस से रिपीट कर देता हूं, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे, देखो यहाँ पे टू पाई आता है तो एरोमेटिक, फोर पाई आते हैं तो एंटी एरोमेटिक। अब देखो सिक्स पाई आता है तो एरोमेटिक, एट पाई आते हैं तो एंटी एरोमेटिक, ठीक है, टेन पाई आता है तो एरोमेटिक, ट्वेल्व पाई आते हैं तो एंटी एरोमेटिक। सही है, सही है। एन जीरो नहीं डाल सकते यहाँ पे, एन बेटा जीरो नहीं डाल सकते, एन जीरो नहीं डाल सकते, एन जीरो नहीं डाल सकते। अब यहां देखिए एग्जाम्पल करवाओ सर, एग्जाम्पल करवाओ। यहां देखो, यहां देखो, अब आराम से आ जाएगा आपको, अब आराम से आ जाएगा। यहां देखिए साइक्लिक, बिल्कुल साइक्लिक सर, बिल्कुल साइक्लिक, बिल्कुल साइक्लिक। अच्छा ये वाले लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहे हैं या नहीं जा रहे? बिल्कुल जा रहे हैं सर। कैसे? डबल सिंगल लोन पेयर, तो लोन पेयर रेजोनेंस में जा रहा है, बिल्कुल जा रहा है। लोन पेयर गया कहां पे? रेजोनेंस में, ठीक है। आपको कॉन्जुगेशन दिख रहा होगा, कॉन्जुगेशन का मतलब क्या? पूरी रिंग में, पूरी रिंग में क्या होना चाहिए? रेजोनेंस होना चाहिए। तो यहां हो रहा है ना बेटा, डबल सिंगल लोन पेयर, ठीक है, डबल सिंगल लोन पेयर, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। अब बताओ कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है? पाई इलेक्ट्रॉन का मतलब क्या? कितने इलेक्ट्रॉन जो जो रेजोनेंस में जा रहे हैं। सर एक ये रहा, देखो एक बॉन्ड ये रहा, मतलब दो इलेक्ट्रॉन ये रहे और दो ये रहे, लोन पेयर भी तो रेजोनेंस में जा रहा है, तो दो और दो बेटा कितना चल रहा है? चार। चार पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया? Anti aromatic. चार पाई के साथ क्या हो गया बेटा? Anti aromatic. सही है सर। और बताओ, और सब बढ़िया यार, आप बताइए।
और सब बढ़िया, और सब बढ़िया। ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ, दो पाई बॉन्ड दिख रहे हैं? अरे दो पाई बॉन्ड दिख रहे हैं क्या? दो पाई बॉन्ड दिख रहे हैं क्या? हाँ सर, दो पाई बॉन्ड मतलब चार पाई इलेक्ट्रॉन, चार पाई इलेक्ट्रॉन के साथ क्या हो गया? एंटी एरोमेटिक हो गया। अरे सर इतना आसान है क्या? और क्या इतना आसान है? बिल्कुल बिल्कुल। यहां पे देखो जरा, यहां देखो जरा, यहां देखो, यहां देखिए, यहां देखिए, साइक्लिक है, बताओ ना, साइक्लिक है, ठीक है, ठीक है, साइक्लिक है, साइक्लिक है, हाँ सर साइक्लिक है, बिल्कुल है, हाँ सर बिल्कुल परफेक्ट सही है सर, नहीं साइक्लिक है, बिल्कुल सही, ठीक है सर। रेजोनेंस होता हुआ दिख रहा है, रेजोनेंस होता हुआ दिख रहा है sir, double single empty orbital, double single empty orbital, बिल्कुल सही है सर, रेजोनेंस भी दिख रहा है। कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है, कितने पाई इलेक्ट्रॉन्स है सर? एक पाई बॉन्ड, तो यहां पे दो इलेक्ट्रॉन और यहां पे भी दो इलेक्ट्रॉन, तो कितने पाई बॉन्ड है सर? अगेन चार पाई बॉन्ड है, तो ये क्या होगा? एंटी एरोमेटिक। ये क्या होगा बेटा? एंटी एरोमेटिक, सही है सर, सही है सर, बिल्कुल सही है, ठीक है। अच्छा, एक होता है आपका एरोमेटिक, एक होता है एंटी एरोमेटिक, लास्ट वाला क्या होता है? Non aromatic. अब पता है ये क्या है? अरे ये तो बहुत आसान है, अरे हम कह रहे हैं ना ये बहुत आसान है। कैसे सर, कैसे सर? इसकी डेफिनेशन सुनो पहले, इसकी डेफिनेशन सुनो। ऐसे कंपाउंड, कौन? ऐसे कंपाउंड्स, ऐसे compounds which are, which are neither, सुनना ध्यान से, which are neither, which are neither aromatic nor anti aromatic. अरे सर ये क्या बात हुई, एरोमेटिक पहचानने आता है? हाँ सर आता है, है ना। नॉन सॉरी एंटी एरोमेटिक पहचानने आता है? हाँ सर वो भी आता है। तो एरोमेटिक पहचान लेना, एंटी एरोमेटिक पहचान लेगा। जो किसी की कैटेगरी में नहीं आएंगे ना वो क्या आएंगे? Non aromatic. जो किसी की कैटेगरी में नहीं आएंगे वो क्या आएंगे? Non aromatic. Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि जब n equals to zero डाल सकते हैं एरोमेटिक की कंडीशन में, टू पाई इलेक्ट्रॉन कैसे आया? बेटा यहां देखो, two n plus two pi electron, n की जगह जीरो डालो तो four into zero plus two, तो ये फोर इंटू जीरो क्या होता है बेटा? जीरो होता है। टू पाई बचा, टू पाई बचा। देखो जरा, सही है बेटा, है ना? देख लो आराम से, देख लो आराम से, देख लो, सही है, सही है, सही है, बताओ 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 बेटा, सही है बेटा, ठीक है, ठीक है ना, हाँ। और बताओ, ठीक है, ठीक है, ठीक है, कोई बात नहीं। अरे ओ सॉरी सर, इतना बड़ा डाउट था सर आपके बेटा, इतना बड़ा डाउट था, आप स्पैम कर रहे थे धड़ाधड़ धड़ाधड़, है ना, तो मेरे को लगा ये कुछ बड़ा डाउट होएगा, है ना। हम्म, ठीक है, चलो यहाँ देखो, यहाँ देखो नॉन एरोमेटिक। अब यहाँ देखिए, जैसे ये है बेटा, जैसे ये कंपाउंड है, जैसे ये कंपाउंड है, जैसे ये कंपाउंड है, देखिए जैसे ये कंपाउंड है, हाँ? क्या ये नॉन एरोमेटिक दिख रहा है? कैसे? साइक्लिक ही नहीं है। अभी इस क्लास में बेटा मैंने दो डाउट सॉल्व करे हैं, है ना, इस क्लास में बेटा मैंने आप लोगों के दो डाउट सॉल्व करे। एक था, एक डाउट था कि ये कंपाउंड था बेटा, है ना, एक कंपाउंड, एक, एक डाउट बेटा ये था, ये कंपाउंड था, और उसमें आप लोगों का डाउट था कि ये सर साइकिल कैसे है, ठीक है। एक बेटा ये डाउट था आप लोगों का, और एक ये डाउट ये था कि sir four N plus two pi electron है, इसमें सर एन अगर जीरो डालेंगे तो टू कैसे आ रहा है। देख लो बेटा, अब आप लोग बेटा किस तरीके के डाउट पूछो, अब आप देखो ये, ठीक है, ठीक है। तो अब अच्छा, अब आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, यहाँ आ जाओ, ठीक है। ये कंपाउंड है, क्या ये आपको नॉन एरोमेटिक दिख रहा है? क्या ये आपको नॉन एरोमेटिक दिख रहा है? हाँ सर। क्या ये आपको नॉन एरोमेटिक दिख रहा है? हाँ। क्यों? साइकिल ही नहीं है, क्यों साइकिल ही नहीं है, है ना, साइकिल ही नहीं है बेटा, साइकिल ही नहीं है, सही बात है सर, साइकिल ही नहीं है, तो कैसे होगा ये फिर, कैसे होगा? ठीक है, चलो ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ, ये बताओ, क्या ये नॉन एरोमेटिक है? क्या ये नॉन एरोमेटिक है? बताओ, क्या ये नॉन एरोमेटिक है? क्या ये नॉन एरोमेटिक है? बताओ कैसे, कैसे? क्योंकि ये वाला जो आपका कार्बन है, यहां देखो ये वाला जो कार्बन है, क्या ये सिंगल बॉन्ड बना रहा है? हाँ सर। आप लोगों को मैंने तीन चार पांच बार बता चुका हूं कि अगर बेटा कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाता है तो हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है? sp3। sp3 आ गया तो ये क्या हो गया? नॉन प्लेनर, प्लेनर नहीं है, it is a non planar structure, it is a non planar structure. तो it is again what? And non aromatic, it is again what? Non aromatic. एक भी sp3 आ गया तो नॉन एरोमेटिक, एक भी sp3 आ गया तो बेटा नॉन एरोमेटिक। यहां देखो, यहां देखो, यहां देखिए, यहां देखिए, क्या नॉन एरोमेटिक है ये? बताओ क्या नॉन एरोमेटिक है? ठीक है, नॉन एरोमेटिक है। यहां देखो ये है, ये, ये वाला कार्बन देखो सिंगल बॉन्ड बना रहा है, तो ये कौन है बेटा? sp3। sp3 है तो ये कौन है बेटा? नॉन एरोमेटिक। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है। अच्छा अब ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। यहाँ पे एक स्टार मार्क करके एक बढ़िया केस बता रहे हैं आपको, स्टार मार्क करके एक बढ़िया केस बता रहे हैं ना। अरे देखो इतना थोड़ा मत, थोड़ा बहुत मजाक चलता रहता है ना, दिल से लेते, ले लेते हो क्या मजाक को? सपोज करो हमने आपके साथ कोई मजाक करा तो ऐसे दिल से तो नहीं लेते ना यार, थोड़ा बहुत मजाक चलता है ना आप लोगों के साथ। बताओ जरा सर, एरोमेटिक नॉन एरोमेटिक में क्या डिफरेंस है वो बताते हैं भैया। पाई इलेक्ट्रॉन्स का डिफरेंस है। हाँ है? दिल से तो नहीं लिया ना। किसका डाउट था? सलोनी का था। है सलोनी? नहीं ना, ठीक है ना, इतना थोड़ा बहुत मजाक तो चलता है ना यार आप लोगों के साथ। अरे कौन है हमारे जीवन में, आप बताइए। हम्म, हमारे जीवन में और कोई नहीं है ना यार, आप स्टूडेंट्स ही हो, आप लोगों के साथ ही मजाक करेंगे।
है ना? ठीक है ठीक है ठीक है। अब यहां देखो, यहां देखिए, यहां देखिए, यहां देखो, ये कंपाउंड है, ये कंपाउंड है। आ जाओ इस पे बेटा स्टार मार्क कर लिया, इसको बेटा ध्यान से समझना है। यहां पे समझिए, साइकिल दिख रही है, बिल्कुल सब कुछ बढ़िया चीजें दिख रही है ना, सब कुछ बढ़िया चीजें। मेरे को ये बताओ पाई इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, मुझे ये बताओ पाई इलेक्ट्रॉन कितने हैं सर? पाई इलेक्ट्रॉन देखो एक दो तीन चार, चार बॉन्ड है, हाँ सर, चार पाई बॉन्ड है, हाँ सर, तो मतलब आठ पाई इलेक्ट्रॉन होगा, मतलब आठ पाई इलेक्ट्रॉन होगा, बिल्कुल सही है सर। आठ पाई के साथ तो ये, आठ पाई के साथ तो ये एंटी एरोमेटिक होना चाहिए था, आठ पाई के साथ ये क्या होना चाहिए था, एंटी एरोमेटिक होना चाहिए था, लेकिन ये एंटी एरोमेटिक नहीं है, इकलौता डिफरेंट बिहेवियर ये है, दिस इज नॉन एरोमेटिक। एक बात तो ये पक्की कर लो, ये क्या है बेटा, नॉन एरोमेटिक। आप पूछोगे सर ऐसा क्यों, पूछोगे ऐसा क्यों, तो ऐसा इसलिए क्योंकि ये क्या करता है पता है, है ना, जब ये आठ मेंबर की रिंग हो जाती है, देखो ये आठ मेंबर की रिंग है, आठ मेंबर की रिंग है, तो ये स्ट्रक्चर क्या बन जाता है आपका, नॉन प्लेनर बन जाता है। ये स्ट्रक्चर क्या बन जाता है, नॉन प्लेनर बन जाता है। इसे हम लोग क्या बोलते हैं, पकड़ स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, पकड़ स्ट्रक्चर भी बोलते हैं, पकड़ स्ट्रक्चर। और क्या बोलते हैं, टब लाइक स्ट्रक्चर भी बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं बेटा, टब लाइक स्ट्रक्चर। ये आठ से ही होता है बेटा, छह में नहीं होता। अगर मान लो छह की रिंग होती तो तो बेंजीन ही होता। जैसे सपोज करो छह की होती तो ये छह का ऐसा होता ना, ये ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड लगाऊं अगर मैं छह में तो, तो बेंजीन बन जाती है, तो बेंजीन तक ये दिक्कत नहीं आती। लेकिन जैसे ही ये आठ का बन जाता है तो ये नॉन प्लेनर हो जाता है, पकड़ स्ट्रक्चर बन जाते हैं, या फिर से टब लाइक स्ट्रक्चर बोलते हैं। और नॉन प्लेनर होते से ही, नॉन प्लेनर होते से ही बेटा ये क्या हो जाता है, नॉन एरोमेटिक भी हो जाता है। सही बात है, एरोमेटिक और एंटी एरोमेटिक के लिए आपको प्लेनर होना जरूरी है। दिस इज नॉन प्लेनर, तो क्या बन जाता है, एंटी एरोमेटिक। आई बात समझ में? बस इकलौता ये केस आप लोगों को ध्यान रखना है और कुछ नहीं, और इकलौता ये केस आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। एक लास्ट पॉइंट है, फिर बेटा क्लास एंड है आज की, क्लास एंड है आज, बस लास्ट पॉइंट है, ठीक है, ठीक है। कल हम लोग नौ बजे मिलने वाले हैं, hyperconjugation पढ़ने वाले हैं, ठीक है। कल नौ बजे आ जाना, hyperconjugation एकदम जीरो से बेसिक से सारी चीजें समझेंगे, ठीक है। लास्ट पॉइंट ये है बेटा नोटवा, क्या लिखेंगे बेटा, नोटवा। नोटवा में क्या लिख रहे हैं, स्टेबिलिटी ऑर्डर। तीन कंपाउंड पढ़े हैं आज हमने, कौन कौन से सर, एरोमेटिक, एंटी एरोमेटिक और नॉन एरोमेटिक, ठीक है। सबसे ज्यादा स्टेबल कौन सा, सबसे ज्यादा स्टेबल एरोमेटिक, एरोमेटिक सबसे ज्यादा स्टेबल, इसे हम लोग बोलते ही एक्स्ट्रा स्टेबल कंपाउंड है। फिर आता है नॉन एरोमेटिक, और सबसे लीस्ट स्टेबल क्या है, एंटी एरोमेटिक। सबसे लीस्ट स्टेबल क्या है, एंटी एरोमेटिक, ठीक है, ठीक है। यहां पे बेटा आप लोगों की एरोमेटिसिटी भी खत्म होती है, बड़ी शानदार तरीके से, बड़ी डिटेल में एक एक पॉइंट हम लोगों ने कवर कर लिया है, ठीक है, एक एक पॉइंट हम लोगों ने कवर कर लिया है, ठीक है।
हाँ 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 बिल्कुल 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 प्रेम जी, बिल्कुल जी, बिल्कुल प्रेम जी, प्रेम से क्वेश्चन पूछा है, प्रेम से जवाब मिलेगा, ठीक है। एन क्या लेते हैं, इलेक्ट्रॉन बता दो गुरुजी, एन क्या लेते हैं बेटा, एन कुछ नहीं है, नंबर है, एन वन टू थ्री फोर, ठीक है, ठीक है। चलिए तो आप लोगों का बेटा, आप लोगों का बेटा डे इलेवन भी खत्म हो चुका है, कमेंट सेक्शन में भर जाना चाहिए, कमेंट सेक्शन में भर जाना चाहिए। डे इलेवन बेटा आपका कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। कल बेटा नौ बजे, कल बेटा नौ बजे हम लोग क्या करेंगे, hyperconjugation स्टार्ट करेंगे। आ जाना, कल सुबह सुबह में ही hyperconjugation खत्म हो जाएगा, ठीक है। hyperconjugation इतना बड़ा नहीं है, कल हम लोग hyperconjugation कर रहे हैं, कल हम लोग hyperconjugation कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है। छोटी सी क्लास थी आज बेटा, छोटी सी क्लास थी, ठीक है। आपको पता है बेटा हमारे बैचेस चल रहे हैं, प्लस पे भी चल रहे हैं, आइकॉनिक पे भी चल रहे हैं, ठीक है। आप लोग स्पार्टन कोड के साथ आ सकते हो एंड पर्सनल गाइडेंस आप लोगों को मिल जाएगी अगर आप स्पार्टन कोड लगाते हो तो, ठीक है। अच्छा, संकल्प 3.0 आ चुका है, है ना, संकल्प 3.0 आ चुका है, बहुत शानदार तरीके से उसमें क्लासेस चल रही हैं, ठीक है। आज उसकी पहली क्लास थी, पूरी केमिस्ट्री उसमें हम लोग, मैं आपको करा रहा हूं, पूरी केमिस्ट्री मैं आपको करा रहा हूं। स्पार्टन कोड के साथ आप इसमें एनरोल कर सकते हो एंड 20% ऑफ मिल रहा है, लेकिन today is the last day, today is the last day बेटा, today is the last day, today is the last day. 26 को आज रात 12 बजे तक ये ऑफर खत्म हो जाएगा 20% ऑफ का। स्पार्टन कोड में आपको 20% ऑफ मिल जाएगा, लेकिन आज के बाद बेटा नहीं मिल पाएगा, है ना। तो today is a very good day to buy subscription, ठीक है। आप लोग ले सकते हैं बेटा, प्लस भी ले सकते हैं, आइकॉनिक भी ले सकते हैं। आइकॉनिक में आप लोगों के एडिटिव एडवांटेजेस रहते हैं, तो उसे आप लोग बिल्कुल प्रेफर कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आज लास्ट डे है बेटा, है ना, आज लास्ट डे है, इसके बाद 20% ऑफ आप लोगों को नहीं मिल पाएगा, वही रेगुलर 10% ऑफ मिलेगा, ठीक है जी। अच्छा, ऑफलाइन सेंटर आ चुके हैं अनअकैडमी के, है ना, कोटा में भी खुल चुका है, उसमें हम भी गए थे बेटा, और लखनऊ में भी खुल चुका है, और पटना और नोएडा में बहुत जल्दी खुलने वाला है, ठीक है। तो अगेन इसमें भी आप लोग कोड लगाना चाहें तो स्पार्टन लगा सकते हैं, आपको एकदम मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट भी मिलेगा और बढ़िया से मेंटोरशिप भी आपको मिलेगी, ठीक है, ठीक है। अच्छा, सीबीएसई प्लस होता है, बोर्ड की भी तैयारी करनी है सर, बोर्ड की भी तैयारी करनी है, तो उसके कैसे करें, है ना। तो 49% ऑफ यहाँ पे भी है, जिसमें आप लोगों को सीबीएसई प्लस भी साथ में मिल जाता है, ठीक है, सीबीएसई प्लस भी साथ में मिल जाता है। अगर आपको टेस्ट और स्टडी मटेरियल चाहिए, अगर आपको टेस्ट और स्टडी मटेरियल चाहिए तो उसके लिए हमारा अनअकैडमी लाइट का सब्सक्रिप्शन है, टेस्ट और स्टडी मटेरियल आपके घर तक डिलीवर हो जाएगा, ठीक। चलिए सर, हाँ जी, एरोमेटिक स्टेबल इसलिए होता है क्योंकि वहां पे रेजोनेंस बहुत अच्छी तरीके से होता है, रेजोनेंस बहुत अच्छी तरीके से होता है, है ना, ठीक है, और रिपल्शन मिनिमम रहता है उस केस में, ठीक है।
सृजा पूछ रही है सात का रिंग हुआ तो? सात के रिंग में बेटा कभी ऐसे ऑल्टरनेट डबल बॉन्ड्स नहीं आ सकते हैं, ठीक है, कभी बना के देखना, उसमें दिक्कत आएगी, सात के रिंग में रिंग टूट जाती है वो, ठीक है, ठीक है, ठीक है। आप सुपर हो, थैंक यू वेरी मच। चलिए कमेंट सेक्शन बेटा भर जाना चाहिए ना, कमेंट सेक्शन बेटा भर जाना चाहिए। डे 11 कंप्लीट से। टेक केयर एवरीवन, कल 11 बजे, कल 11 बजे, कल 11 बजे मिलते हैं, कल 11 बजे मिलते हैं, bye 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 bye, कल 11 बजे मिलते हैं। Take care everyone, bye bye. Video पसंद आए तो बेटा लाइक कर दीजिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों के साथ, ऑलराइट। और कल मिलते हैं 11 बजे। Take care, bye bye.